नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका 16 जुलाई 2021 के डेली एडिटोरियल में। पहला एडिटोरियल का सेशन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, लगभग 25-26 मिनट का। आई होप आपने देख लिया होगा। ये दूसरा पार्ट है, आज का एडिटोरियल आपके सामने दो भागों में आ रहा है। लगभग 10 बजे आपको ये दूसरी वीडियो मिल रही है, ठीक है। यहाँ पे आपका जितने भी बचे हुए तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन से बचे हुए हैं? तो एक है ग्रोइंग प्रिकैरिटी। ये जो इन्फ्लेशन राइज हो रहा है हमारी इकोनॉमी में, जून के इन्फ्लेशन फिगर्स निकल के आए हैं। एक्चुअली भाई हम लोग जुलाई में हैं और जुलाई के दूसरे हफ्ते के एंड पे लगभग, या फिर कह लीजिए पहले हफ्ते में कुछ हद तक प्रोविजनल एस्टिमेट्स निकल के आते हैं पिछले महीने के। तो अभी जुलाई चल रहा है तो जून के महीने के कुछ एस्टिमेट्स निकल के यहाँ पे आए हैं। तो जून में क्या हालात रहे हैं आपके इन्फ्लेशन के, उसके बारे में यहाँ पे कुछ जानकारी हमको दी जा रही है। तो ढंग से इस पर्टिकुलर आर्टिकल को देखेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं वो है भैया इंडियन स्टॉक मार्केट में बबल को लेके। वैसे तो बहुत सारे व्यू पॉइंट्स इसमें दिए हुए हैं, बट तीन से चार व्यू पॉइंट्स जो कि शुरुआत के ही दो तीन पैराग्राफ में दिए गए हैं वो बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे देखिए दो तीन जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपने व्यू पॉइंट दे रहे हैं, जैसे कि आनंद श्रीनिवासन साहब अपने व्यू पॉइंट्स दे रहे हैं, आलोक जैन साहब अपने व्यू पॉइंट्स दे रहे हैं, और ये अपने आप में ही जबरदस्त व्यू पॉइंट्स हैं, ठीक है। एक्चुअली मैं आपको इस पर्टिकुलर दो तीन पैराग्राफ से ही मालूम पड़ जाएगा कि ये जो सेंसेक्स और निफ्टी इतना ऊपर उछल रहा है, कैसे उछल रहा है। और एक बड़ा अच्छा पॉइंट उन्होंने बताया कि पैंडमिक के बाद, पैंडमिक आने के बाद ऐसा नहीं कि हमारा निफ्टी सेंसेक्स और हमारा स्टॉक मार्केट ही ऐसा है जो ऊपर की तरफ उछल रहा है, दुनिया भर के स्टॉक मार्केट्स ऊपर की तरफ उछल रहे हैं, जो कि लिक्विडिटी बहुत ज्यादा है, मार्केट में पैसों का फ्लो बहुत ज्यादा है। तो ये स्टॉक्स कैसे उछल रहे हैं, कैसे प्राइसेस के वैल्यूएशंस हो रहे हैं, इन सब चीजों को यहाँ पे हम लोग समझेंगे। और फाइनल जो आर्टिकल है वो Dilip kumar साहब पे। Dilip kumar साहब चूंकि हमको छोड़ के चले गए हैं, तो इसके रिस्पेक्ट में इनके बारे में कुछ व्यू पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं। अब जो चीजें इस आर्टिकल में बताई गई है ना, कुणाल रे साहब ने बताई हैं, भले ही उन्होंने Dilip kumar की तारीफ की है, बट Dilip kumar की तारीफ के साथ साथ जो करंट बॉलीवुड की मूवीज आ रही है उनकी बुराई भी की है। अब वो बुराई कैसे की है, उसको एक पॉलिटिकल टिंज दिया, एक पॉलिटिकल एंगल दिया है, ठीक है। तो Dilip kumar जी की तारीफ की है, अच्छी बात, बट उनका इस्तेमाल करके अभी की जो बॉलीवुड फ्रेटर्निटी है उसकी बुराई की। और ये कोई बुराई आपका नेपोटिज्म को लेके नहीं है, ये बुराई इस बात को लेके है कि आज की डेट में अल्ट्रा नेशनलिस्टिक फर्वर की मूवीज बनती हैं, तानाजी जैसी मूवीज बनती हैं जो कि बिल्कुल नेशनलिस्टिक फर्वर पे है। Dilip kumar साहब जिस प्रकार की मूवीज बनाते थे, जिस प्रकार के एटीट्यूड थे, उस प्रकार की मूवीज नहीं बन रही हैं। अभी ये कौन प्रकार की मूवीज बनाते थे, इनको देखने की हम लोग कोशिश करेंगे इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। तो ये तीन मैं कह सकता हूँ आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ स्पेसिफिक व्यू पॉइंट्स डिस्कस होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। जो आज के मेंबर्स हैं उनका मैं स्वागत पहली वीडियो में ऑलरेडी कर चुका हूं। आपको भी अच्छा लगे आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी मैसेजेस हैं, आप मुझे रेगुलरली भेज सकते हो। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप में आपको पीडीएफ मिल जाएगी। साथ साथ मेरे वेबसाइट Harshit Dwivedi dot com पे डेली बेसिस पे The Hindu editorial का जिस्ट अपलोड हो जाता है, तो उस जिस्ट को जाके आप पढ़ भी सकते हो। तो शुरुआत करते हैं किससे, ग्रोइंग प्रिकैरिटी से। लेक्चर शुरुआत करने से पहले दोस्तों आपकी एक मेंटल एक्सरसाइज के लिए मैं आपको एक सवाल देना चाहता हूं। कल ही मैंने इकोनॉमी की एक वीडियो अपलोड की जहां पे मैंने आपको जीडीपी डिफ्लेटर के बारे में बताया। अब मैं यहाँ पे जीडीपी डिफ्लेटर की बात क्यों कर रहा हूं, देखिए आज के इस ग्रोइंग प्रिकैरिटी वाले आर्टिकल में कुछ स्टैटिस्टिक्स दे रखे हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स Inflation के, होलसेल प्राइस इंडेक्स Inflation के। तो मुझे ये बताइए कि जो सीपीआई डब्ल्यूपीआई होता है, ये प्राइस लेवल को मेजर करते हैं, Inflation को मेजर करते हैं। तो ये जो सीपीआई डब्ल्यूपीआई है ये जीडीपी डिफ्लेटर से कैसे अलग है? What's the difference between GDP deflator and CPI WPI? मतलब दो ब्रैकेट्स में आप चीजों को बांट दो, एक ब्रैकेट में आप सीपीआई डब्ल्यूपीआई रखो और दूसरे ब्रैकेट में आप जीडीपी डिफ्लेटर रखो। तो जीडीपी डिफ्लेटर सीपीआई डब्ल्यूपीआई से कैसे अलग है? ये एक प्रकार की स्टैटिक एक्सरसाइज मैं आपको दे रहा हूं, नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे आप इसका जवाब बताइए। इसके अलावा मेरी लेटेस्ट इकोनॉमी वाली वीडियो भी देख सकते हैं जो मैंने कल अपलोड की। मैं इस वीडियो की बात कर रहा हूं part 41, what is skewflation, GDP deflator and base effect. तो आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देख के भी बता सकते हो, अगर आपको वैसे ही जवाब पता है तो आप ऐसे ही बता सकते हो। तो ये मेरा आज का सवाल है। चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस आर्टिकल से। भाई लेटेस्ट Inflation डाटा आ चुका है रिटेल, रिटेल प्राइसेस के हिसाब से भी और होलसेल प्राइसेस के हिसाब से भी। और ये जो पैंडेमिक आया है, इस पैंडेमिक के चलते यहाँ पे जो सिग्नल निकल के आ रहे हैं महंगाई के, ये सिग्नल कुछ ज्यादा अच्छे नहीं है। अगर आप सीपीआई Inflation की बात करें तो सीपीआई Inflation भी बिल्कुल भी यहाँ पे प्रॉमिसिंग नहीं लग रहा है। जो सीपीआई Inflation है आपका जून का, दैट इज अबव 6%। जून में जो सीपीआई Inflation है प्रोविजनलाइज आप कह सकते हो 6.26% है। मई में जो रजिस्टर हुआ था मई 2021 में वो था 6.3% और जून 2021 में कितना निकल के आ रहा है 6.26%। मतलब कि सीपीआई Inflation 6% के ऊपर है। और आपको पता होना चाहिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का टारगेट होता है फोर प्लस माइनस टू परसेंट। अगर आप मेरी रमेश सिंह की वीडियोस देख रहे होगे तो ये जो agreement on monetary policy framework आया था आरबीआई का, उसके बाद से ये लिमिट तय की गई है फोर प्लस माइनस टू परसेंट की। तो इस 6% की लिमिट को अगर 3 क्वार्टर तक अगर आप लगातार क्रॉस करो तो आरबीआई को रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाएगी कि भाई आप Inflation चेक नहीं कर पा रहे हो। हालांकि ये दूसरा ऐसा महीना है जहां पे ये जो आपका सीपीआई Inflation है 6% के ऊपर चला गया। मई में 6.3% था और जून में 6.26% है। कहने का मतलब क्या है कि भाई रिटेल लेवल का जो Inflation है वो बढ़ रहा है। अब ये बढ़ क्यों रहा है? तो बढ़ इसलिए रहा है क्योंकि की फूड आइटम के प्राइसेस में यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। ऑयल और फैट के दाम बढ़े, पिछले साल से इस साल ऑयल और फैट के दाम 35% बढ़े। मई के रिस्पेक्ट में 2.9% बढ़े। मई में ऑलरेडी 6.3% का Inflation था, उसके रिस्पेक्ट में भी जून के आपके ऑयल और फैट के दाम 2.9% बढ़ गए।
जो एग के दाम है वो ईयर ऑन ईयर 19.4 परसेंट बढ़े हैं, मतलब जून 2021 में जो दाम है वो जून 2020 से 19.4 प्रतिशत ज़्यादा है और पिछले महीने से एग्स के दाम 6.2 प्रतिशत ज़्यादा है। फिर पल्सेस और प्रोडक्ट्स के दाम 10 प्रतिशत बढ़े, मतलब जून 2020 में जितने थे तो जून 2021 के दाम जून 2020 के दामों से 10 प्रतिशत ज़्यादा है। जो आरबीआई ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने स्टेट ऑफ द इकोनॉमी को रिव्यू किया है और अपनी एक मंथली बुलेटिन, आपको पता है आरबीआई का एक मंथली बुलेटिन रिलीज होता है, तो ये जो थर्सडे को मंथली बुलेटिन रिलीज हुआ है आरबीआई का, ये क्या बोलता है कि भाई ये जो फ्यूल Inflation है जिसमें पेट्रोल और डीजल का Inflation नहीं है, देखिए फ्यूल Inflation जिसमें पेट्रोल डीजल का नहीं, उसमें क्या क्या आता है, तो उसमें आता है ये एलपीजी के दाम, आपके केरोसिन के दाम, फिर ये जो गांव के इलाकों में लकड़ियों का, डंग के का इस्तेमाल किया जाता है, कंडों का इस्तेमाल किया जाता है, गोबर के कंडों का, जिनको जला के खाना वगैरह बनाया जाता है, तो इन सब एनर्जी सोर्सेज के दाम के जब Inflation को मेजर किया गया तो कितना निकल के आया वो बारह दशमलव सात प्रतिशत। तो आरबीआई की जो स्टेट ऑफ द इकोनॉमी की मंथली बुलेटिन निकला है उसमें फ्यूल Inflation एक्सक्लूडिंग पेट्रोल और डीजल कितना है, 12.7% इन जून 2021। तो आप कह सकते हो कि अब तक जो दाम जून में 2021 में बढ़ा वो तो ज्यादा है ही, और एलपीजी केरोसिन के दाम जुलाई में भी एक इंक्रीजिंग ट्रेंड दिखा रहे हैं। ट्रांसपोर्ट कॉस्ट तो ऊपर चली रही है, पेट्रोल डीजल के दाम कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं, ना ही केंद्र की सरकार अपने टैक्सेस कम कर रही है और ना ही राज्य की सरकारें अपने टैक्सेस कम कर रही हैं। तो पेट्रोल का दाम चल रहा है एक सौ दो दशमलव बानवे लीटर, ठीक है, रुपए प्रति लीटर, और आपका डीजल का दाम चल रहा है चौरानवे रुपए प्रति लीटर ज्यादातर मेट्रोज में, और ये बहुत ज्यादा है। पेट्रोल डीजल के दामों के बेसिस पे तो सरकारें इलेक्शन लड़ती हैं, और अब आप देख लो कि पेट्रोल डीजल के दाम ज्यादा ही हैं। कल की डेट में पता है जब केंद्र सरकार के ऊपर और राज्य सरकार के ऊपर जब इल्जाम लगाया जाएगा ना, जब पार्टी पॉलिटिक्स होगी, इलेक्शन आएगा, तो पेट्रोल डीजल के दामों को लेकर पॉलिटिक्स होगी, तो केंद्र की सरकार पता है क्या बोलेगी कि राज्य की सरकारें जीएसटी के अंदर ही नहीं ला रही है पेट्रोल को। राज्य की सरकार क्या बोलेगी कि भाई ये केंद्र की सरकार टैक्स नहीं हटा रही, जबकि टैक्स दोनों लगा रहे हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे ब्लेम गेम चलता रहता है और इसका हर्जाना किसको भुगतना पड़ता है, आम आदमी को भुगतना पड़ता है। प्लस ये पेट्रोल डीजल के ज्यादा दाम होने की वजह ग्लोबल क्रूड ऑयल के जो दाम बढ़े हैं ये भी है। अब चूंकि जब पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते हैं तो आपके डोमेस्टिक ट्रांसपोर्टेशन के दाम बढ़ जाते हैं, तो हर चीज आपको महंगी लगने लगती है। जितने भी प्रोडक्ट्स इकोनॉमी में मैन्युफैक्चर हुए हैं, जितने भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए गए उनको मार्केट तक पहुंचाने में पेट्रोल डीजल ही खत्म होता है। तो पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ेंगे तो इन गुड्स के मार्केट तक पहुंचने के दाम बढ़ेंगे, तो ओवरऑल फाइनल कॉस्ट तो यहाँ पे बढ़ी जाएगी। फिर अगर आप डब्ल्यू पी आई Inflation की बात करो, होलसेल प्राइस इंडेक्स या होलसेल प्राइस Inflation की बात करो, तो ये भी जून 2021 में बारह दशमलव जीरो सात प्रतिशत है। मई में बारह दशमलव चौरानवे प्रतिशत था, जून 2021 में बारह दशमलव जीरो सात प्रतिशत है। तो आप कह सकते हो कि होलसेल प्राइस Inflation भी यहाँ पे बढ़ा है। देखिए सीपीआई तो बढ़ा ही है, होलसेल प्राइस Inflation भी बढ़ा है।
फिर जो फ्यूल और पावर कैटेगरी का डब्ल्यूपीआई Inflation है वो 32.8% बढ़ा है, मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट का 10.88% बढ़ा है। मीडियम और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के हालात इस समय पे बहुत खराब चल रहे हैं। पैंडेमिक का इंपैक्ट ऑलरेडी इनके ऊपर है, इनकी डिमांड और ओवरऑल फाइनेंसेस हिले हुए हैं और अब रॉ मटेरियल और इनपुट कॉस्ट के दाम भी यहाँ पे बढ़ रहे हैं। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी की बात करिए तो जून में मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी कॉन्ट्रैक्ट हुई है। पहली बार 11 महीनों में आईएचएस मार्केट किट के ये जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स होता है, इसके हिसाब से जून 2021 में जो परचेजिंग मैनेजिंग इंडेक्स है वो 50 के नीचे चला गया, मतलब मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी यहाँ पे गिरी है। तो सेकेंड वेव के दौरान डेफिनेटली हमारी डिमांड भी इफेक्ट हुई है, हमारी सप्लाई भी इफेक्ट हुई है, हमारे रूरल अर्बन हर प्रकार के मार्केट्स यहाँ पे इफेक्ट होते नजर आ रहे हैं, बहुत सीवियर तरीके से यहाँ पे इफेक्ट होते नजर आ रहे हैं। ओके, और खास बात यहाँ पे यह है कि एक और बहुत ब्लीकनिंग इंडिकेटर दिख रहा है और वो है मानसून रेन्स। भाई मानसून रेन भी यहाँ पे कम हो गई है और इसके चलते एग्रीकल्चरल आउटपुट भी आगे आने वाले समय में कम हो सकता है। जून की अगर जून फर्स्ट की बात की जाए तो जून फर्स्ट से लेके अब तक जो क्यूमुलेटिव रेनफॉल हुई है that is 5% below average. और जो 12 वेदर सब डिवीजन्स हैं उनका ये बोलना है कि ये जो 12 वेदर सब डिवीजन जो कि देश के twenty, thirty seven percent of the country area को कवर करते हैं, तो 37% ऑफ द कंट्री एरिया जो कि इन 12 वेदर सब स्टेशन में आता है, इनका ये बोलना है कि एज ऑफ 15 जुलाई 2021 काफी हद तक डेफिशिएंट रेनफॉल देखने को मिली है इनके इलाके में। तो पैंडेमिक के चलते जो लॉकडाउन लगा था उसके इकोनॉमिक इंपैक्ट तो है ही, साथ साथ यहाँ पे चूँकि मानसूनल रेनफॉल कम हो रही है तो ओवरऑल जो प्रोडक्शन हो रहा है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का वो भी कम हो रहा है। अब बिना नीचे बिना कहीं पे चेक किए आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सा एग्रीकल्चरल सीजन चल रहा है। तीन एग्रीकल्चरल सीजन होते हैं, खरीफ, रबी, जायद। अभी कौन सा एग्रीकल्चरल सीजन चालू है बिना कुछ देखे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, बिना किसी और का कमेंट देखे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है, किसी और का कमेंट भी मत देखना, गॉट इट। तो भाई अब ऑब्वियस ही बात है मानसूनल रेनफॉल कम है, एग्रीकल्चर पे फर्क आएगा, एग्रीकल्चर पे फर्क आएगा तो हो सकता है एग्रीकल्चर आउटपुट कम हो, और एग्रीकल्चर आउटपुट कम हुआ तो भाई एग्रीकल्चर में भी Inflation नजर आएगा, और ऑलरेडी फूड Inflation बहुत तगड़ा चल रहा है। तो हालात बहुत ज्यादा खराब है इस समय पे, इसलिए सरकार कम से कम लोगों को थोड़ी रियायत देने के लिए फ्यूल टैक्सेस को तो काट ही सकती है, ये कम से कम पेट्रोल डीजल पे तो दाम कम ही कर सकती है सरकार। एक्चुअली में उस चीज के फेवर में भी अभी के लिए तो नजर नहीं आ रही है। तो ये हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। अगले आर्टिकल पे चलते हैं। अगला आर्टिकल Dilip kumar जी से रिलेटेड है। A star who stood his ground. Unlike today's Bollywood stars, Dilip kumar never withheld from speaking in his mind. कहने का मतलब ये है कि एक एक्टर अपना माइंड स्पीक करे, बिल्कुल जो उसके दिमाग में आए तभी वो अच्छा होगा, ऐसा यहाँ पे बोलना है किसका, कुणाल रे साहब का।
इसमें एक फ्लॉ है। फ्लॉ ये है कि कुणाल रे साहब इस बात को इम्प्लिसिट कर रहे हैं कि मतलब आज की डेट में जो एक्टर्स हैं वो दब दब के काम कर रहे हैं, कोई भी अपना ओपन माइंड से बातचीत नहीं कर रहा है। मतलब कोई एक्टर जब तक सामने आके खुले तरीके से लड़ने नहीं लगेगा और चार पांच लोगों को चैलेंज नहीं करने लगेगा, तब तक ये नहीं पता चलेगा कि ही इज फ्री। मतलब कोई लड़े, कोई अपने पॉलिटिकल एस्पिरेशंस को जबरदस्ती सामने रखे, ठीक है, पॉलिटिशियंस को दस पंद्रह बार क्रिटिसाइज करे तो ही वो एक इंडिपेंडेंट एक्टर है। शायद कुछ इस प्रकार की चीज यहाँ पे कुणाल रे साहब बोलने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इनका ये बोलना है कि प्रेजेंट एक्टर तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं करते। चलिए, सबकी अपनी अपनी बात हो सकती है। यहाँ पे Dilip kumar जी को श्रद्धांजलि, बहुत लंबा कैरियर है इनका, बहुत कुछ किया है इन्होंने बॉलीवुड के लिए। अब इनके बारे में देखिए, इनको याद करने के बजाय कुणाल रे साहब क्या बोल रहे हैं कि भाई अलग-अलग पिक्चरों के थ्रू Dilip kumar जी ने सेंसिटिव इश्यूज को उठाया है, इनकी जो पिक्चरें थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी, ये किसी से डरते नहीं थे, लगातार वो कहते हैं ना प्रोग्रेसिव वर्क में इन्वॉल्व थे। मुंबई में जब दंगे हुए तो उन्होंने लोगों को मदद की। जब दीपा मेहता के ऊपर, जब दीपा मेहता की जो कंट्रोवर्शियल फिल्म थी फायर, ये जब रिलीज हुई थी तो दीपा मेहता को क्रिटिसाइज किया गया था, उस समय पे भी Dilip kumar ने दीपा मेहता को डिफेंड किया था। फिर लखनऊ गए थे नाइनटीन नाइंटीज़ में Dilip kumar साहब कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन सहमत को सपोर्ट देने के लिए, बहुत सारे कम्युनल गुंडों को उन्होंने भड़काया भी था। आपको पता होना चाहिए कि Dilip kumar साहब एक मुस्लिम थे, उनका जो रियल नाम था वो क्या था, मोहम्मद यूसुफ खान इनका रियल नाम था। तो कुल मिला के पेशावर का इनका जन्म है। तो कुल मिला के ये जो हिंदू मुस्लिम वाला पचड़ा है ना, इसमें जबरदस्ती यहाँ पे Dilip kumar को खींच रहे हैं कुणाल रे। इनका ये कहना है कि भाई ये अपनी बातों को खुलेआम से कहते थे, आज के बॉलीवुड एक्टर्स अपनी बातों को खुलेआम तरीके से नहीं कहते। आज के बॉलीवुड में कुणाल रे साहब का बोलना है कि हाइपर नेशनलिस्टिक टर्न आ गया है, केसरी जैसी मूवीज रिलीज होती हैं, तानाजी जैसी मूवीज रिलीज होती हैं, पानीपत जैसी मूवीज रिलीज होती हैं, जहां पे मेजोरिटेरियन कल्चर को आप कह सकते हो कि प्रमोट किया जाता है। तो ये सब फिर कुणाल रे साहब कहते हैं कि हमारे देश में बहुत हेट प्रिवेल कर रहा है, बॉलीवुड के स्टार इस हेट के लिए क्या कर रहे हैं, बॉलीवुड के स्टार कंटेम्प्रेरी देश की रियलिटी को नहीं दिखा रहे हैं, बॉलीवुड के स्टार सिर्फ अपने कॉमर्शियल, देखिए कॉमर्शियल गेम्स में तो लगे हुए हैं। अभी ऐसा नहीं है कि पुराने एक्टर्स जब फिल्म बनाते थे कॉमर्शियल गेम की बात नहीं करते थे, अभी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि Dilip kumar और जो पहले के राजेश खन्ना और जो बड़े एक्टर्स थे वो जब फिल्में बनाते थे वो कॉमर्शियल गेम्स की बात नहीं करते थे, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, आज की डेट में जो कॉमर्शियल इंटरेस्ट है वो कुछ ज़्यादा ही डोमिनेट कर गए हैं। और इनका ये बोलना है कि आज की डेट में जो मेजोरिटेरियन ट्रेंड है, जो हाइपर नेशनलिस्टिक वाली मूवीज हैं, इनको ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। तो Dilip kumar को एज एन इंस्पिरेशन देखने की जरूरत है, जो Dilip kumar साहब करते थे वो बाकियों को करने की जरूरत है। अब एग्जैक्टली क्या करने की जरूरत है, तो जितना मुझे समझ में आ रहा है उतना तो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कुणाल रे साहब कि बिल्कुल भाई पॉलिटिकल सेंसिटिव मुद्दों को उठाओ, सरकार के अगेंस्ट बात करो, तो शायद यहाँ पे मतलब कुणाल रे साहब जो कहना चाह रहे हैं वो हो जाएगा। मतलब आज की डेट में सुपरस्टार्स इंडिपेंडेंट तरीके से काम नहीं करते हैं। आज की डेट सुपरस्टार सरकार से डरते हैं, सरकार के अगेंस्ट ज्यादा कुछ बोलना नहीं चाहते हैं, कॉमर्स ड्रिवन इंडस्ट्री से सिर्फ अपने पैसे से मतलब रखते हैं। ये सब बातें यहाँ पे कुणाल रे साहब बोल रहे हैं। एक और बात यहाँ पे बोली जा रही है, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का दौर चल रहा है, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स, मतलब कि नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजन प्राइम हो गया, हॉटस्टार हो गया, इस पे मूवीज आ रही हैं, तो ये एक अच्छी बात है। अब क्या है कि इन पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म्स पे केवल हिंदी सिनेमा नहीं, मलयालम और तेलुगु और दूसरे भाषाओं का सिनेमा भी आ रहा है, और उस सिनेमा का जो हिंदी वर्जन है या फिर कह लीजिए सबटाइटल वाला वर्जन है, वो भी बहुत आसानी से व्यूअर के पास अवेलेबल है। तो कुणाल रे साहब का यह बोलना है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म में अब हिंदी फिल्मों के साथ साथ दूसरी भाषाओं की फिल्में भी हैं, और जो दूसरी भाषाओं की फिल्में हैं वो कंटेम्प्रेरी रियलिटी पे ज्यादा ध्यान देती है, वो हमारी सोसाइटल इश्यूज पे ज्यादा ध्यान देती है, और ये जो हमारा हिंदी सिनेमा है वो ज़्यादा ध्यान नहीं देता। तो आगे आने वाले समय में हो सकता है कि ऐसा हो कि हिंदी सिनेमा की इंपॉर्टेंस कम हो जाए और ये जो कंटेम्प्रेरी दूसरी भाषा के सिनेमा है मलयालम, तेलुगु, इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाए। क्यों? क्योंकि हिंदी सिनेमा कंटेम्प्रेरी इश्यूज को नहीं उठाता है, हिंदी सिनेमा इनोवेटिव मूवीज नहीं बनाता है, हिंदी सिनेमा सिर्फ कॉमर्शियल मोटिव्स पे काम करता है, मेजोरिटेरियन एलिमेंट को डिस्प्ले करता है। तो ये कुणाल रे साहब का यहाँ पे बोलना है। अब आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपका यहाँ पे क्या बोलना है। यहाँ पे मैं जरूर सबकी राय पढ़ना चाहूंगा, मैं देखना चाहता हूँ कि क्या आप कुणाल रे जी के साथ व्याख्या रखते हैं कि आज की डेट में बहुत ज्यादा पॉलिटिकल मुद्दों पे मूवीज नहीं बनती हैं, बहुत ज्यादा सरकार को क्रिटिसाइज करने वाली मूवीज नहीं बनती हैं, और क्या आज से 20 30 40 साल पहले जब Dilip kumar साहब एक्टिव थे, क्या उस समय पे बहुत ज्यादा पॉलिटिकल सेंसिटिव मूवीज बना करती थी? क्या आज की डेट में जो रीजनल मूवीज हैं, मलयालम जो तमिल तेलुगु में बनती हैं, क्या वो ज्यादा पॉलिटिकल सेंसिटिव हैं? क्या वो ज्यादा कंटेम्प्रेरी रियलिटीज को दिखाती हैं और हमारी बॉलीवुड नहीं दिखाता? क्या आप इस पर्टिकुलर व्यू पॉइंट के साथ वाक्य रखते हैं? डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है भाई, अब अपने अगले आर्टिकल पे चलते हैं। आज का लास्ट आर्टिकल और काफी informative article. Is the Indian stock market in a bubble? Investors believe stocks are overvalued but disagree on how to play the market. भाई यहाँ पे एक जबरदस्त व्यू पॉइंट दे रखा है, इस व्यू पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं। जब नेशनल लॉकडाउन अनाउंस किया गया था प्रधानमंत्री जी के द्वारा 25 मार्च 2020 के लगभग, उस समय पे हमारी इकोनॉमी की हालत बहुत खराब थी। जब भी इस प्रकार के लॉकडाउन और कोरोना पैंडेमिक जैसी चीजें आती है ना, तो इंडियन इकोनॉमी के जो स्टॉक मार्केट से एकदम से गिरेंगे। वो काफी आप कह सकते हो लॉजिकल है। जब भी कोई निगेटिव इकोनॉमिक न्यूज आती है स्टॉक मार्केट गिरते हैं। लेकिन उसके बाद से आप देखोगे तो जो हमारे कंट्री के स्टॉक इंडाइसेस है, निफ्टी हो गया, सेंसेक्स हो गया, बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। अप्रैल 2020 से लेके अब तक डबल हो चुका है मार्केट। मतलब अगर उस समय पे आपने मार्केट में इन्वेस्ट किया होता तो अब तक आपका 100% रिटर्न होता। मतलब अप्रैल 2020 में अगर आपने मार्केट में 1 लाख डाला होता तो आज आप कह लो जुलाई 2021 में आप 2 लाख रुपए लेके निकलते। इतनी तगड़ी इन्वेस्टमेंट, 100% का रिटर्न मिलता आपको। ये बहुत बड़ा रिटर्न है। हम लोग एफडी में इन्वेस्ट करते हैं तो 5% मिलता है, कुछ बैंकों में वो भी नहीं मिलता, 4.5% कर दिया गया है। और अगर आप 1 लाख रुपए डालते अप्रैल 2020 में तो अभी आपको 2 लाख रुपए वापस मिलता। मतलब कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि भाई स्टॉक मार्केट को जरूरत से ज्यादा ऊपर जा रहे हैं।
तो बेसिकली जब स्टॉक मार्केट्स ऊपर जा रहे हैं, यहाँ पे अलग अलग ऑथर्स का क्या बोलना है। सबसे पहले आनंद श्रीनिवासन जी के पॉइंट को देखते हैं। इनका यह बोलना है कि भाई मार्केट चलते हैं लिक्विडिटी के बेसिस पे। लिक्विडिटी मतलब ओवरऑल मार्केट में कितना पैसा फ्लो कर रहा है, और इस समय पे मार्केट में पैसा भर भर के फ्लो कर रहा है। कैसे? तो भाई भारत की सरकार, भारत की आरबीआई पैसा रिलीज कर रही है, जो फेडरल रिजर्व है यूएसए का वो पैसा रिलीज कर रहा है, और दुनिया भर की जितनी भी सेंट्रल बैंक्स हैं सब पैसा प्रिंट पर करके मार्केट में डाल रहे हैं। क्यों? ताकि बिजनेसेस ज्यादा पैसा लोन में घुमाएं, एंटरप्रेन्योर्स के पास ज्यादा पैसा है तो वो ज्यादा धंधे में इन्वेस्ट करें। तो ओवरऑल इकोनॉमिक सेंटीमेंट को इंप्रूव करने के लिए बहुत सा पैसा मार्केट में इन्फ्यूज किया जा रहा है। अब चूंकि बहुत ज्यादा पैसा मार्केट में सर्कुलेट हो रहा है, बहुत ज्यादा लिक्विडिटी है मार्केट में, तो क्या आ रहा है इसके चलते? इसके चलते आ रहा है एसेट प्राइस Inflation. तो भैया गोल्ड के दाम बढ़े हुए हैं, क्रिप्टो एसेट्स के दाम बढ़े हुए हैं, स्टॉक्स के दाम बढ़े हुए हैं, कलेक्टिकल्स के दाम बढ़े हुए हैं, हर चीज के दाम बढ़े हुए हैं। इंडियन मार्केट को अगर आप आइसोलेशन में देखो, अलग से देखो, तो आपको लगेगा कि भाई स्टॉक बहुत ऊपर जा रहा है, बट एक्चुअली में दुनिया भर के मार्केट्स ऊपर जा रहे हैं। जो भी बड़े-बड़े स्टॉक एक्सचेंजेस के परफॉर्मेंस देखने को मिले हैं, जहां पे स्टॉक्स के दाम एक्स, मतलब आप कह सकते हो कि बहुत जबरदस्त तरीके से ऊपर गए हैं। इंडिया टॉप ऐसी पांच कंट्रीज में भी नहीं जहां पे एक्सचेंजेस के दाम ऊपर गए हैं। मतलब कि जो आप यूएस का नास्दाक देख लीजिए, निक्कई देख लीजिए, जापान का, ये जितने एक्सचेंजेस हैं ना दुनिया भर के, सब एक्सचेंजेस बहुत टेरेबल तरीके से ऊपर बढ़े हैं। इसलिए ये बोल देना कि सिर्फ इंडिया का स्टॉक एक्सचेंज ऊपर बढ़ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप इंडिया के इंडेक्स की बात करो तो इंडिया में जो निफ्टी सेंसेक्स है, इनका 45% इंडेक्स पांच स्टॉक से ही कंट्रोल हो रहा है। कुल मिला के कहने का मतलब क्या है कि भाई ओवरऑल इंडियन स्टॉक एक्सचेंज उसी ट्रेंड पे चल रहा है जिस ट्रेंड पे इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंजेस चल रहे हैं। फिर यहां पे एक और पॉइंट दिया जा रहा है कि भाई जो निफ्टी है that is trading at around 29 times its earning. अभी ये क्या चीज है? अगर आप बाकी स्टॉक एक्सचेंजेस की भी बात करोगे, इसी आर्टिकल में बताया गया कि भाई जापान में जो स्टॉक्स हैं वो 34 टाइम्स अर्निंग्स पे चल रहे हैं, यूएस में 28 टाइम्स अर्निंग पे चल रहे हैं, चाइना में 19 टाइम्स अर्निंग पे चल रहे हैं, तो निफ्टी भी 40, 20 या 30 टाइम अर्निंग्स पे चल सकता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि मान लीजिए किसी पर्टिकुलर फर्म ने एक स्टॉक इशू किया और उस स्टॉक के चलते उस फर्म को जो भी बेनिफिट हो रहा है, जो भी उसकी अर्निंग है, उस अर्निंग के हिसाब से उस स्टॉक का जो दाम होना चाहिए उस दाम के भी 30 गुना या 40 गुना उस स्टॉक का दाम चल रहा है। कहने मतलब क्या है कि ओवरऑल जो प्रॉफिट निकल के आ सकता है, जो प्रॉफिट पोटेंशियल है एक स्टॉक का, एक शेयर का, उस प्रॉफिट पोटेंशियल से 40 गुना दाम चल रहा है उस स्टॉक का। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है डेफिनेटली वो जो स्टॉक है, वो जो शेयर है, वो ओवर प्राइस्ड है। गॉट इट? वो स्टॉक, वो शेयर ओवर प्राइस्ड है। फिर यहां पे एक और टर्म निकल के आ रहा है, प्राइस टू बुक रेशियो।
अब ये प्राइस टू बुक रेशियो क्या होता है? तो प्राइस टू बुक रेशियो में आपने क्या किया, मार्केट न्यूमरेटर में रखा आपने मार्केट प्राइस पर शेयर और डिनोमिनेटर में रखा आपने बुक वैल्यू पर शेयर। अभी आप बोलोगे कि यार ये बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है, तो ये जो बुक वैल्यू होती है किसी एसेट की, it is equal to its carrying value on the balance sheet. एक कंपनी की जो बैलेंस शीट आती है हर साल, उस बैलेंस शीट में जो उसके एक पर्टिकुलर स्टॉक की वैल्यू होती है उसको आप बुक वैल्यू बोलते हो। तो यहाँ पे प्राइस टू बुक रेशियो ये एक इकोनॉमिक पैरामीटर है जिसके बेसिस पे पता किया जाता है कि एक स्टॉक कैसे परफॉर्म कर रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में कभी और बात करेंगे, this is actually a very different concept. तो यहाँ पे उसके बारे में बहुत ज्यादा बात करना सही नहीं है। कुल मिला के आपको यहाँ समझना क्या है, समझना ये है कि ये जो पूरे के पूरे स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स के दाम इतने ज्यादा चल रहे हैं, ये इतने ज्यादा क्यों चल रहे हैं? ये इतने ज्यादा इसलिए चल रहे हैं कि बहुत ज्यादा एक्सेस लिक्विडिटी है मार्केट में। अब मान लीजिए आरबीआई ने बहुत सारा पैसा छापा और उसको मार्केट में उतार दिया, अभी इस पैसे का क्या होगा? आरबीआई के पास बहुत सारा पैसा है, शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स के पास बहुत सारा पैसा है, अब ये पैसा कॉर्पोरेट्स के हाथ में जा रहा है, तो कहाँ जाएगा ये पैसा? ये पैसा ऑब्वियसली बात है स्टॉक्स में पहुंचेगा, स्टॉक मार्केट में पहुंचेगा। आपके पास मान लीजिए पांच लाख रुपए थे, आपको लगा कि यार एफडी में तो दो चार परसेंट मिल रहा है, पांच परसेंट मिल रहा है, तो एफडी का पांच परसेंट का मैं क्या करूंगा, ये तो चिल्लर है। आपने क्या बोला, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं। तो पैंडेमिक के समय पे जितने भी इकोनॉमिक फैक्टर्स थे उसने लोगों को, इंडिविजुअल्स को क्या बोला, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करो, और सबने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया। इनफैक्ट निफ्टी की जो अर्निंग्स हैं पर शेयर 559, इसमें जो कॉर्पोरेशंस का प्रॉफिट हुआ है, सौ रुपए प्रॉफिट तो टैक्स स्टॉक्स की वजह से हुआ है। मतलब टैक्स में जो बेनिफिट, जो रियायत दी है हमारी सरकार ने इन कॉर्पोरेट्स को, उसके चलते ही यहाँ पे आप कह सकते हो कि इनकी अर्निंग्स बढ़ गई है। तो बहुत से फैक्टर्स, टैक्स में रिबेट देना, ओवरऑल लिक्विडिटी का मार्केट में ज्यादा होना, इन सब चीजों के चलते स्टॉक्स बिल्कुल ऊपर चले गए। लेकिन अब आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा, शेयर मार्केट में कुछ ही पर्टिकुलर प्लेयर्स हैं जो फायदा कमा रहे हैं। ओवरऑल पूरी दुनिया में और इंक्लूडिंग इंडिया में एक के शेप्ड रिकवरी चल रही है, और इस के शेप्ड रिकवरी में हो ये रहा है कि ज्यादातर पैसा कुछ प्लेयर्स के पास ही एक्यूमुलेट हो रहा है और बाकी सब सफर कर रहे हैं। तो एलोन मस्क और मुकेश अंबानी जैसों के लिए आपको खबर सुनने में आती रहती होगी कि सेंसेक्स उछला, स्टॉक मार्केट उछला, और स्टॉक मार्केट उछलने से इनका जो नेट एसेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया, बिलियन डॉलर बढ़ गया। एलोन मस्क तो नंबर वन हो गए थे दुनिया भर के अमीरों में। तो ओवरऑल इन स्टॉक मार्केट के बेनिफिट्स के बेसिस पे कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स फायदे में जाते हैं, जिसके चलते कुछ पर्टिकुलर लोग बहुत ज्यादा अमीर हो जाते हैं। जो इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर है वो लॉन्ग टर्म में कमाएगा, इस बात की चांसेस नहीं है। क्योंकि देखिए जो इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर होता है ना, वो चक्कर में फंस जाता है। अब मेरे आपके जैसे लोग, मेरे आपके जैसे लोग पैसा लगा देंगे मार्केट में, अब वो मार्केट कब नीचे जाएगा हमको मालूम नहीं है। देखिए हमारी कंपनी नहीं है, हम स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, समझ गए आप बात को? हमारी कंपनी नहीं, हम स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हैं, और stock liquidity driven value rally होती है। मतलब स्टॉक में जब भी शेयर मार्केट की बात होती है, प्राइस ट्रेंड पे जाते हो, ना कि वैल्यूएशन पे।
एक पर्टिकुलर कंपनी की एक शेयर की कितनी औकात है इस बात पे वो शेयर नहीं बिकता है, उसका प्राइस ट्रेंड क्या चाह रहा है इस बात पे शेयर बिकता है। तो हजार शेयर, दो हजार शेयर, तीन हजार शेयर, जैसे एक धड़ल्ले से रैली शुरू होती है कि ये वाला स्टॉक बेच रहा है, खरीदो खरीदो खरीदो, जो हर्षद मेहता करता था, और सब खरीदने लगते हैं। के बाद में पता चला वो गिर गया। तो कुल मिला के this is a demand and price driven rally, this is not a valuation driven rally, liquidity driven rally है। तो जब मार्केट में पैसा ज्यादा घूम रहा है तो ऑटोमेटिकली इन्वेस्टमेंट आएगा ही आएगा। और इसीलिए ज्यादातर इकोनॉमिस्ट और एनालिस्ट इस बात को प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हैं कि आगे आने वाले समय में मार्केट में क्या होगा, क्योंकि सिर्फ एक कंपनी के स्टॉक की एसेट वैल्यू के बेसिस पे अगर उसके स्टॉक के दाम मार्केट में डिसाइड होते होते तो ये जो हमारे पॉलिटिकल पंडित्स हैं, जो इकोनॉमिक पंडित्स हैं, एनालिस्ट हैं, वो इस बात को एज्यूम कर लेते, प्रिज्यूम कर लेते कि आगे मार्केट में क्या होने वाला है। बट चूंकि ये लिक्विडिटी ड्रिवन रैली है, कितना समय पे कौन सा पैसा मार्केट में आएगा, कौन सा स्टॉक ऊपर उठाया जाएगा प्लेयर्स के द्वारा, पता नहीं। जैसे हर्षद मेहता था ना, उसने दो कंपनीज को आइडेंटिफाई किया और उनके शेयर के दाम को मार्केट में ऊपर उठा दिया। उसी प्रकार से इस समय पे भी बहुत से हर्षद मेहता हो सकता है ऑपरेट कर रहे हों जो पर्टिकुलर स्टॉक्स को ऊपर उठा रहे हों। एक तरीके का स्टॉक बबल यहाँ पे देखने को मिल रहा है और किसी को भी नहीं पता है कि स्टॉक बबल कब गिरेगा, बट गिरेगा। एक और फैक्टर है यहाँ पे, फेडरल रिजर्व ने पांच ट्रिलियन डॉलर्स इकोनॉमी में इन्फ्यूज किए हैं। इंडिया की रिजर्व बैंक ने भी करोड़ों में पैसा इन्फ्यूज किया है। दुनिया भर की जो फेडरल रिजर्व्स हैं, जो सेंट्रल बैंक है, उन्होंने पैसा इकोनॉमी में इन्फ्यूज किया। वो पैसा कहाँ जाएगा? वो पैसा स्टॉक मार्केट में पहुंच रहा है। और आगे आने वाले समय में ये पैसा स्टॉक मार्केट में रहने वाला है। उसका एक और रीजन है, यूएस फेडरल रिजर्व के जो चेयरमैन है ना, जेरोम पावल, 2022 तक तो देखो ये फेडरल रिजर्व में जो पैसा मार्केट में घुमाया उसको वापस नहीं खींचने वाले हैं, क्योंकि वो नॉमिनेट दोबारा होने वाले हैं। अब देखिए क्या है, यूएस में एक चीज बहुत अच्छी है, जब स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहे होते हैं ना, सबको लगता है चलो भाई इकोनॉमी बढ़ रही है, अच्छा है, सब कुछ बढ़िया बढ़िया हो रहा है। अब यहाँ पे जो फेडरल रिजर्व आरबीआई का चेयरमैन है वो काफी चीजें कर सकता है। कल की डेट में शक्तिकांत दास साहब ये बोल दें कि आरबीआई लिक्विडिटी इन्फ्यूज नहीं करेगी मार्केट में, तो भैया पूरा का पूरा मार्केट सेंटीमेंट हिल जाएगा, निफ्टी सेंसेक्स सब नीचे गिर जाएंगे। वही चीज है यूएस फेडरल रिजर्व के chairman Jerome Powell. Jerome Powell कल की डेट में बोल देते हैं कि भाई मैं लिक्विडिटी इन्फ्यूज नहीं कर रहा हूं, सारा पैसा मार्केट से वापस निकाल रहा हूं, बवाल मच जाएगा पूरी दुनिया भर में। लेकिन चूंकि जेरोम पॉवेल को फिर से इस फेडरल रिजर्व के चेयरमैन की कुर्सी पर बैठना है, उनका नॉमिनेशन ड्यू है, तो अभी तो देखो खूब पैसा छप के बाहर निकलने वाला है यूएस फेडरल रिजर्व से। बाद में हो सकता है कि ये रीनॉमिनेट हो जाए तो फिर लिक्विडिटी को सक बैक करें। और एक बात पक्की क्लियर है, जो स्टॉक्स उठते हैं वो गिरते भी हैं। 1989 में जो जापान का निक्की स्टॉक एक्सचेंज है ये भैया 40,000 पे पहुंच गया था, जो निक्की इंडेक्स है, और उसके बाद ये 40,000 से गिरा। 1989 से 31 साल से ज्यादा बीत चुके हैं और अब 40,000 के आसपास भी नहीं है निक्की, 40,000 से 30% नीचे है। तो 1989 में 40,000 पे जिसने निक्की में इन्वेस्ट किया होगा, आज की डेट में वो बर्बाद हो गया होगा।
तो जब भी कोई इंडेक्स बहुत ऊपर उठता है ना, एक समय ऐसा डेफिनेटली आता है जब वो नीचे गिरता है। डो जोन्स जो इंडेक्स था यूएस का 1929 वो 800 पे था, वो बिल्कुल गिरा। 1929 में ग्रेट डिप्रेशन आया था और 800 से डबल डिजिट्स में आ गया, और डबल डिजिट से फिर से उसको 800 तक पहुंचने में 25 और साल लग गए। तो जब 800 पे होगा वो एक्सचेंज, उस समय पे जिसने इन्वेस्ट किया होगा ना, उस समय के स्टॉक्स में, डो जोन्स में, वो बर्बाद हो गया होगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि मार्केट में कब घुसना है और कब निकलना है, ये जानना बहुत जरूरी होता है। और किसी भी चीज का जो अपवर्ड ट्रेंड है ना, वो एक लिमिट तक ही रहता है, वो कभी ना कभी गिरता है। और गिरने के साइन अभी से दिख रहे हैं। अमेरिका में Inflation 4% पहुंच चुका है कई सालों में। इंडिया में भी Inflation कंसिस्टेंटली पिछले 10 से 12 महीनों में ऊपर रहा है। आरबीआई भी इसके अगेंस्ट वार्न कर रहा है, अमेरिका के जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स हैं वो भी इसके अगेंस्ट वार्न कर रहे हैं। तो आगे आने वाले समय में जब एक लिमिट से ज्यादा Inflation होगा तो हो सकता है सरकार और ये फेडरल रिजर्व्स, आरबीआई ये एकदम से डिसीजन लें कि अब हम और पैसा इन्फ्यूज नहीं कर रहे हैं मार्केट में, अब हम लिक्विडिटी को मार्केट में कम कर रहे हैं। और जिस दिन मार्केट में लिक्विडिटी कम होने लगी, स्टॉक मार्केट अपने आप नीचे आने लगेगा। इसलिए रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स को तो बहुत सोच समझ के स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहिए, क्योंकि भेड़ चाल के बेसिस पे अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रहे हो, बर्बाद हो जाओगे। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको काफी कुछ यहाँ पे सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक किए बिना मत जाना। Have a great day friends, good bye.